इस वीडियो में हम एक आव्यूह के एक अदिश से गुणन की संक्रिया को समझेंगे। अर्थात हम देखेंगे कि कैसे किसी मैट्रिक्स को एक scalar के साथ मल्टीप्लाई किया जा सकता है। चलिए इसको एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं। तो मान लेते हैं कि हमको यह आव्यूह दे रखा है। इस आव्यूह के अवयव हैं सात, पाँच, माइनस दस, तीन, आठ और शून्य। इस आव्यूह के पास दो पंक्तियाँ हैं और तीन स्तंभ हैं, अर्थात इस आव्यूह की कोटि होगी टू बाय थ्री। आगे मान लेते हैं कि इस आव्यूह को हमें तीन से गुणा करना है। ध्यान दीजिए, यहाँ हम एक संख्या और एक आव्यूह के गुणन की बात कर रहे हैं। अभी तक हमने इस प्रकार के गुणन को परिभाषित नहीं किया है। सामान्य बोलचाल में हम तीन को एक संख्या या वास्तविक संख्या बोल सकते हैं, लेकिन अभी हम आव्यूह या मैट्रिसेस के संदर्भ में बात कर रहे हैं। चूंकि तीन किसी आव्यूह का भाग नहीं है, हम संख्या तीन को इस नए संदर्भ में अदिश या scalar बोलेंगे। अर्थात यहाँ हम दिए गए आव्यूह को अदिश तीन से गुणा करना चाहते हैं। हालाँकि अभी तक हमने इसका औपचारिक तरीका नहीं सीखा है, पर आपको क्या लगता है इसका उत्तर क्या होना चाहिए? यहाँ आप वीडियो को थोड़ी देर के लिए रोक सकते हैं। आप सोचेंगे तो पाएंगे कि इस संक्रिया को परिभाषित करने का सबसे सहज और सबसे स्वाभाविक तरीका यह है कि आप आव्यूह के हर अवयव को इस अदिश तीन से गुणा कर दें। तो हम लिख सकते हैं कि ये बराबर होगा तीन गुणा सात, तीन गुणा पाँच, तीन गुणा माइनस दस, तीन गुणा तीन, तीन गुणा आठ तीन गुणा शून्य के। इसको और सरल करके लिखें तो हम लिख सकते हैं कि ये बराबर आ जाएगा तीन सत्ते इक्कीस, तीन पंजे पंद्रह, माइनस तीस, नौ, तीन अट्ठे चौबीस और शून्य के। जब आप किसी आव्यूह को किसी अदिश से गुणा करते हैं तो आपको समान कोटि का एक नया आव्यूह प्राप्त होता है। यह नया आव्यूह दिए गए आव्यूह के प्रत्येक अवयव को अदिश से गुणा करने पर मिले आव्यूह के बराबर होता है।